दोस्तों इंडियन टीम को Champions Trophy के लिए सिर्फ एक ही शख्स मना सकता है, वो कौन है? दोस्तों आईसीसी ने Champions Trophy का टूर Pakistan में कैंसिल कर दिया। दोस्तों Pakistan टीम के नए कोच Aqib Javed बनने वाले हैं। भैया आज की वीडियो में बात करते हैं। और दोस्तों crickcomedy में खुश आमदीद। तो मेक श्योर दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना और आप सभी को पता है वीडियो को मुकम्मल वॉच करना, क्योंकि आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। लेकिन एक मिनट भैया, मैं मानना चाहता हूँ कि मेरी वीडियो जो वो ढाई बजे अपलोड नहीं हुई। भैया ये जो मेरा एडिटर है ना, इसको मैंने जाकर नहीं छोड़, माफ कर दो आज के दिन के लिए, लेकिन कल से जो है वो प्रॉपर टाइम से आपको वीडियो देखने को मिलेगी और आपको इंतजार भी करना नहीं पड़ेगा। दोस्तों इंडियन टीम को Champions Trophy के लिए सिर्फ एक ही शख्स मना सकता है, भैया वो कौन है? बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडियन टीम को सब राजी कर रहे हैं, इवन के ICC, Australian cricket board, England cricket board, भैया सारे कह रहे हैं कि भैया एक बार Pakistan आ जाओ तो मजा ना आए तो भैया नाम ही बदल देना। तो वाकई ही क्रिकेट बोर्ड जो है वो इंडियन टीम को राजी कर रही है और बीसीसीआई को राजी कर रही है, लेकिन बीसीसीआई नहीं मान रही और ना ही उनकी गवर्नमेंट मान रही है। लेकिन अब जो है वो बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। पीसीबी ने बीसीसीआई को इन्फॉर्म करके ये बताया कि भैया अपनी सिक्योरिटी टीम जो है वो Pakistan पहले भिजवाओ और यहाँ की सिक्योरिटी चेक कर लो, अगर आपको पसंद ना आए तो फिर हम सोचेंगे, अगर आपको सिक्योरिटी टाइट लगेगी तो भैया आप जो है वो Pakistan आकर Champions Trophy खेल लेना। ये तो हुई पहली अपडेट। लेकिन अब दूसरी अपडेट में ये बताया जा रहा है कि Champions Trophy के लिए जो Pakistan में होना है तो इंडियन टीम को कौन राजी कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, नजम सेठी ने साफ साफ बता दिया। उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि भैया इंडियन टीम को सिर्फ एक ही शख्स राजी कर सकती है और उसका नाम है साबिक प्राइम मिनिस्टर। जी हाँ दोस्तों, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भैया वो वाहिद है जो कि इंडियन टीम को राजी कर सकती है, बीसीसीआई को राजी कर सकती है, क्योंकि उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो उनके ताल्लुकात नरेंद्र मोदी के साथ जो है वो बहुत अच्छे हैं और जब मियां नवाज शरीफ नरेंद्र मोदी से राब्ता करेंगे और उन्हें कहेंगे तो जरूर इंडियन टीम जो है वो Pakistan आएगी और नरेंद्र मोदी भी मना नहीं करेंगे। ये हमारे नजम सेठी ने कहा है। तो भैया इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है। तो भैया रिक्वेस्ट करो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से कि जाकर उन्हें राजी करें। नरेंद्र मोदी को सिर्फ एक कॉल जानी है तो भैया इंडियन टीम पैक होकर Pakistan आएगी और Champions Trophy खेलेगी, क्योंकि बहुत मजा आएगा जब इंडियन टीम Pakistan में होगी, विराट कोहली Pakistan में होगा, क्योंकि यार हम सभी इंतजार कर रहे हैं कि एक मरतबा तो आ जाए यार, रोहित शर्मा आ जाए, हार्दिक पांड्या आ जाए, यार विराट कोहली आ जाए तो मजा ही आ जाएगा। भैया इस हवाले से आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या वाकई ही मोहम्मद मियां नवाज शरीफ जो है वो नरेंद्र मोदी को मना सकता है या फिर नहीं। दोस्तों आईसीसी ने Champions Trophy का टूर Pakistan में कैंसिल कर दिया। भैया वो क्यों? बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि मैंने पिछली वीडियो में ये बताया Champions Trophy 2025 का टूर जो है वो भैया शुरू हो जाना है Pakistan से, और भैया किन किन जगहों पर जाना है वो तो मैंने पिछली वीडियो में कह दिया था, लेकिन भैया वो पीसीबी ने अनाउंस किया था।
यानी कि पीसीबी ने यह बताया था कि Champions Trophy का टूर यानी कि ट्रॉफी का टूर इस्लामाबाद जाएगा, पेशावर जाएगा, लाहौर जाएगा, कराची जाएगा, इन इन जगहों पर जाएगा जहां पर मैचेस भी होंगे और मजीद कुछ शहरों में जाएगा। लेकिन जैसे ही पीसीबी ने अनाउंस किया टूर का शेड्यूल, तो उसके बाद ही आईसीसी ने एतराज कर दिया कि भैया हमारे बगैर जो है वो आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते। तो दोस्तों आईसीसी ने Champions Trophy का टूर जो है वो Pakistan में कैंसिल कर दिया और उसके अगले दिन ही अनाउंस कर दिया कि भैया हमारी मर्जी है, हम है मालिक, तो हम ही बताएंगे कि भैया Champions Trophy का टूर जो है वो किन किन शहरों में होगा। दोस्तों पहला शहर आ जाता है इस्लामाबाद, जो कि 16 नवंबर से यानी कि हो चुका है, इस्लामाबाद तो चल चुकी है। और उसके बाद ट्रॉफी जाएगी 17 नवंबर को टेक्सला खानपुर, और उसके बाद 18 नवंबर को एबटाबाद में, फिर 19 नवंबर को मरी में, और फिर 20 नवंबर को नतिया गली में, और 22 नवंबर को कराची में। यानी कि ये वो शहर है जिसमें Champions Trophy का टूर होगा, यानी इसमें लाहौर को भी शामिल नहीं किया गया और ना ही रावलपिंडी को शामिल किया गया। तो भैया ये तो अफसोस की बात है, लेकिन क्या कर सकते हैं यार, आईसीसी मालिक है और हम यहाँ के सर्वेंट्स हैं, तो अब क्या कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, Pakistan के इन शहरों में तो जाएगी और साथ ही साथ साउथ अफ्रीका भी जाएगी, उसके बाद बांग्लादेश भी जाएगी और आखिर में ट्रॉफी जाएगी तो वो है इंडिया में, और इंडिया में 10 दिन रहेगी हमारी Champions Trophy. अब देखना ये होगा कि बीसीसीआई की क्या प्लानिंग चल रही है यार, 10 दिन ट्रॉफी अपने पास रखेंगे। भैया आपके दिमाग में लगता है कुछ और खिचड़ी पक रही है। दोस्तों Pakistan टीम के नए हेड कोच Aqib Javed बनने वाले हैं। भैया बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि Pakistan के व्हाइट बॉल के हेड कोच गैरी क्रिस्टन थे और वर्ल्ड कप के बाद तो गैरी क्रिस्टन तो ऐसे भागे जैसे चोर चोरी के बगैर ही भाग जाता है। और उसके बाद पीसीबी ने टेस्ट टीम के हेड कोच यानी कि जैसन गिलेस्पी से राब्ता किया और उन्हें कहा कि भैया व्हाइट बॉल टीम को भी आप संभालो। लेकिन जैसन गिलेस्पी ने साफ साफ कह दिया कि भैया ये टूर तो मैं संभालूंगा जो कि ऑस्ट्रेलिया में है, लेकिन उसके बाद मेरे कुछ पर्सनल इश्यूज भी हैं और फैमिली को भी टाइम देना है, तो मेरा नहीं ख्याल कि भैया मैं पूरा टाइम Pakistan cricket टीम को दे सकता हूं। लेकिन जहां तक बात आ जाती है तो भैया या तो मैं व्हाइट बॉल संभालूंगा या फिर भैया मैं रेड बॉल टीम को संभालूंगा। तो जैसे ही जैसन गिलेस्पी ने यह कहा तो भैया बहुत ही बढ़िया अपडेट आ चुकी है, क्योंकि हमें white ball team head coach ढूंढ रहा है और पीसीबी ने साफ साफ हिंट दे दिया है कि Pakistan का नया हेड कोच भैया Aqib Javed बनने वाले हैं, जो कि Pakistan टीम के चीफ सेलेक्टर है। तो दोस्तों इस बात पे मैं हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूं कि Aqib Javed बहुत अच्छे हैं और माइंडसेट भी रखते हैं। दोस्तों हमारी टीम को वो बहुत अच्छी तरह संभाल सकते हैं, जिस तरह उन्होंने कुछ चेंजेस किए, शाहीन अफरीदी को बिठा दिया, बाबर आजम को बिठा दिया, नसीम शाह को बिठा दिया और नए लड़कों को चांस दिया और स्पिन ट्रैक बनाया, तो वो बहुत अच्छे हेड कोच बन सकते हैं Pakistan टीम को, क्योंकि उनको पता है कि खिलाड़ियों को किस तरह चलाया जाता है, भैया किसको रेस्ट देनी चाहिए, किसको किसकी जगह पर खिलाना चाहिए, ये हेड कोच का काम होता है और टीम को चलाना वो भी हेड कोच का काम होता है। तो भैया मैं हंड्रेड परसेंट एग्री हूँ Aqib Javed से कि भैया अगले हेड कोच Pakistan के Aqib Javed बनने वाले हैं। तो दूसरी सवाल से आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोग क्या एग्री हो Aqib Javed से या फिर नहीं, जो कि हेड कोच बनने वाले हैं अगले Pakistan टीम के व्हाइट बॉल के।
दोस्तों कल के क्विज के जो विनर है, जो मैंने क्विज दिया था कि ये कौन सा प्लेयर है, तो सभी ने सही जवाब दिया और इस खिलाड़ी का नाम हमारा यंग प्लेयर यानी कि मेहरान मुमताज। तो वो कौन से मेरे भाई है जिन्होंने सही जवाब दिया, जिनके नेम जो वो लकी ड्रॉ में से निकले हैं। तो दोस्तों कल के क्विज के जो पहले विनर है वो है रमजान, तो रमजान के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाओ। जो सेकंड हमारे विनर है वो यासीन, तो यासीन के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाओ। जो थर्ड हमारे विनर है वो है अली, तो अली के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाओ। जो फोर्थ हमारे विनर है वो है मोहम्मद अब्दुल्ला, तो मोहम्मद अब्दुल्ला के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाओ। जो फिफ्थ हमारे विनर है वो है अबरार अहमद, तो अबरार अहमद के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। और जो सिक्स्थ हमारे विनर है वो है उमर, तो उमर के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। जो सेवंथ हमारे विनर है वो है सईद, तो सईद के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। और जो एट हमारे विनर है वो है अली, तो अली के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। और जो नाइन्थ हमारे विनर है वो है हमाद, तो हमाद के लिए भी जबरदस्त क्लैपिंग हो जाए। तो खैर यार वो मेरे भाई परेशान ना हो जिनके नेम जो वो आज की वीडियो में नहीं लिए गए। भैया आज के जो वो मुझसे भी देने वाला है। मुझे ये बताओ कि यार ये कौन सा खिलाड़ी है, और आप सभी को पता है पार्टिसिपेट करने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और फिर कमेंट सेक्शन में इस क्विज का आंसर देना। तो खैर यार मुझे उम्मीद है कि यार आपको आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और अच्छी लगी होगी। तो अगर यार अच्छी लगी होगी तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपकी मोहब्बत मुझे मोटिवेट करती है। अपना ख्याल रखना, मेरा भी ख्याल रखना। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।